नमस्कार, मैं दीपक कुमार, सहायक आचार्य ईएफएम राजकीय महाविद्यालय बारह। पिछले वीडियो में हमने पढ़ चुके हैं हम आर्थिक नियोजन के पक्ष में तर्क और विपक्ष में तर्क, और आज हम पढ़ेंगे आर्थिक नियोजन की सफलता के मूल तत्व क्या हैं या उसकी आवश्यक शर्तें क्या हैं। आर्थिक नियोजन एक स्वचालित व्यवस्था न होकर राज्य की एक सुसंगठित एवं समन्वित प्रक्रिया है। आर्थिक नियोजन एक स्वचालित व्यवस्था न होकर राज्य की एक सुसंगठित एवं समन्वित प्रक्रिया है, जिसका उद्देश्य निश्चित अवधि में पूर्व निर्धारित लक्ष्यों की पूर्ति करना होता है। नियोजन की सफलता से आर्थिक समृद्धि, सामाजिक समानता व राजनीतिक सुदृढ़ता का मार्ग प्रशस्त होता है, जबकि नियोजन की विफलता में निराशा, निर्धनता और सामाजिक उत्पीड़न बढ़ता है। अतः आर्थिक नियोजन की सफलता एवं अनिवार्य आवश्यकता है। आर्थिक नियोजन की सफलता एवं अनिवार्य आवश्यकता है। अब हम इसके मुख्य बिंदुओं को देखेंगे जो आर्थिक नियोजन की सफलता के लिए आवश्यक हैं। तो सबसे पहला बिंदु है इसका सशक्त एवं स्थिर शासन। आर्थिक नियोजन में केंद्रीय नियंत्रण को प्रभावी एवं कुशल बनाने के लिए सशक्त एवं स्थिर सरकार एक अनिवार्य घटक है। आंतरिक शांति एवं बाह्य सुरक्षा के वातावरण में भी नियोजन की सफलता निहित है, जबकि ढीली ढाली एवं अस्थिर शासन व्यवस्था में नियोजन की सफलता संदिग्ध रहती है। यही कारण है कि तानाशाही शासन पद्धति में नियोजन प्रजातांत्रिक प्रणाली की अपेक्षा अधिक कुशल प्रभावी होता है। रूस और भारत इसके प्रत्यक्ष उदाहरण हैं। भारत के कई राज्यों में शासन की अस्थिरता से शासन कुर्सी की सुरक्षा के लिए आर्थिक नियोजन की उपेक्षा करता है और अपने निजी राजनीतिक स्वार्थों की पूर्ति के लिए नियोजन की बलि दे देते हैं। अतः नियोजन की सफलता की प्रमुख शर्त है देश में सुदृढ़, स्थिर एवं ईमानदार सरकार का होना। दूसरा बिंदु है यथार्थवादी उद्देश्य, प्राथमिकता एवं लक्ष्य। आर्थिक नियोजन की सफलता की दूसरी महत्वपूर्ण शर्त यह है कि योजना के उद्देश्य, प्राथमिकताएं एवं लक्ष्य स्पष्ट एवं यथार्थवादी होने चाहिए। उनका निर्धारण अर्थव्यवस्था के साधनों व आवश्यकताओं के अनुरूप विवेकपूर्ण ढंग से होना चाहिए। योजना बहुत अधिक महत्वाकांक्षी या वास्तविकता से परे होने अथवा उद्देश्यों व लक्ष्यों का बहुत नीचा निर्धारित करने में नियोजन की विफलता निराशा का वातावरण फैलाती है। अतः नियोजन की सफलता के लिए योजना के उद्देश्यों, प्राथमिकताओं व लक्ष्यों को यथार्थवादी होना बनाना चाहिए। तीसरा बिंदु है इसका साधनों का उचित मूल्यांकन तथा पर्याप्त विश्वसनीय सांख्यिकी आंकड़े।
नियोजन के अंतर्गत साधनों के विदोहन, वितरण एवं सामंजस्य बैठाने के लिए समस्या का समाधान, समस्त साधनों के सर्वेक्षण, मूल्यांकन तथा तत्संबंधी पर्याप्त विश्वसनीय आंकड़ों पर निर्भर करता है। अतः राष्ट्रीय आय, बचत, उपभोग, कच्चे माल, जनसंख्या, खनिज संपत्ति, प्राकृतिक साधनों व पूंजीगत साधनों के बारे में पर्याप्त विश्वसनीय आंकड़े होने पर योजना का निर्माण, क्रियान्वयन व प्राथमिकताओं का निर्धारण सही सही करने में सहायता मिलती है और इसके अभाव में अंधकार में कदम रखने के समान है। भारत जैसे विकासशील राष्ट्र में कुशल सांख्यिकी संगठनों के अभाव में विश्वसनीय आंकड़ों का अभाव योजनाओं की सफलता में संदिग्धता का एक प्रमुख कारण है। अब भारत में केंद्रीय स्तर पर केंद्रीय सांख्यिकी संगठन और सीएसओ तथा राज्य स्तर पर राज्य राज्य सांख्यिकी विभाग कार्यरत है। अन्य विभागीय संस्था भी इस कार्य में, इस कार्य को करती है। अगला बिंदु है इसका भौतिक तथा वित्तीय स्रोतों की निश्चितता व पर्याप्तता। योजना में निर्धारित लक्ष्यों की की पूर्ति के लिए विभिन्न कार्यक्रमों व परियोजनाओं को कार्यान्वित करने के लिए पर्याप्त मात्रा में भौतिक एवं वित्तीय साधनों की आवश्यकता पड़ती है। भौतिक साधनों के अंतर्गत विभिन्न प्रकार का के भौतिक वस्तुओं जैसे मशीनें, यंत्र, औजार, सभी प्रकार का कच्चा माल, इस्पात, सीमेंट, रसायन, श्रमिक प्रबंध, साहसी तथा तकनीकी एवं वित्तीय विशेषज्ञों आदि का समावेश होता है, जिनकी पूर्ति आंतरिक उत्पादन जिनकी पूर्ति आंतरिक उत्पादन व विदेशी आयातों पर निर्भर करती है। जबकि वित्तीय साधनों के अंतर्गत योजनाओं के लिए उपलब्ध आंतरिक एवं बाह्य मौद्रिक साधन आते हैं, जिनकी पूर्ति राष्ट्रीय आय, बचत व विनियोग दर, कर दान क्षमता, जन सहयोग, वित्तीय संस्थाओं के योग, बाह्य साधनों में विदेशी सहायता एवं भुगतान संतुलन पर निर्भर करती है। भौतिक एवं वित्तीय साधनों द्वारा दोनों परस्पर पूरक एवं सहायक साधन हैं और एक के भाव में दूसरे की पर्याप्त पूर्ति होने पर भी लक्ष्यों की पूर्ति संभव नहीं हो पाती। अतः नियोजन की सफलता के लिए भौतिक एवं वित्तीय साधनों की पर्याप्त एवं निश्चित पूर्ति होना आवश्यक शर्त है और भारत में दोनों प्रकार के साधनों को अपर्याप्त एवं अनिश्चित पूर्ति के कारण योजना की सफलता सदा संदिग्धता के सागर में गोते लगाती है। अगला बिंदु इसका है आर्थिक संगठन। आर्थिक संगठन का उपयुक्त स्वरूप। आर्थिक संगठन का उपयुक्त स्वरूप।
यह संस्थागत संरचना जिसमें विभिन्न आर्थिक क्रियाओं, उत्पादन, वितरण, विनिमय, उपभोग एवं राजस्व का संपादन होता है, आर्थिक संगठन द्वारा कहा जाता है, आर्थिक संगठन कहा जाता है। इसको दोबारा समझिए, वह संस्थागत संरचना या ढांचा जिसमें विभिन्न आर्थिक क्रियाओं, उत्पादन, वितरण, विनिमय, उपभोग एवं राजस्व का संपादन होता है, आर्थिक संगठन कहा जाता है। अतः विनियोजन की सफलता के लिए आर्थिक संगठन का उपयुक्त ढांचा भी एक अनिवार्य शर्त है। समाजवादी अर्थव्यवस्था में नियोजन की सफलता सुनिश्चित होती है, जबकि पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में नियोजन की सफलता संदिग्ध रहती है, क्योंकि इसमें प्रभावी नियंत्रण का अभाव होता है। मिश्रित अर्थव्यवस्था में सार्वजनिक एवं निजी क्षेत्रों के साथ साथ काम करने में से नियोजन की सफलता बहुत कुछ सरकार के प्रभावी नियंत्रण व निजी क्षेत्र के सहयोग पर निर्भर करती है। अगर प्रभावी नियंत्रण न हो और निजी क्षेत्र लाभ के पीछे सामाजिक हितों की उपेक्षा करे तो नियोजन विफल हो जाता है। जैसा कि भारत की मिश्रित अर्थव्यवस्था में नियोजन आंशिक रूप से ही सफल रहा है, जबकि दूसरे साम्यवादी राष्ट्रों में समाजवादी अर्थव्यवस्था के कारण नियोजन सर्वाधिक सफल रहा है। अतः भारत में नियोजन की सफलता के लिए आर्थिक संगठन को समाजवाद की ओर अग्रसर करना एक उपयुक्त कदम माना जाता है। प्रोफेसर डार्विन के शब्दों में, प्रोफेसर डार्विन ने कहा है कि प्रोफेसर डार्विन ने कहा है कि आर्थिक नियोजन की समस्या मुख्यतः वित्तीय समस्या नहीं, बल्कि यह तो आर्थिक संगठन की अथवा व्यवस्था की समस्या है। अगला बिंदु है इसका योजना निर्माण, क्रियान्वयन और मूल्यांकन की उचित व्यवस्था। योजना की सफलता बहुत कुछ इस बात पर निर्भर करती है कि योजना निर्माण, क्रियान्वयन और मूल्यांकन के लिए उपयुक्त मशीनरी हो, क्योंकि आर्थिक नियोजन के विभिन्न कार्यक्रमों एवं परियोजना का निर्माण करने, साधनों के उपयोग में प्राथमिकताओं को, को निश्चित करने, विभिन्न क्षेत्रों में सामंजस्य और संतुलन बैठाने तथा इन योजनाओं को मूर्त रूप देने के लिए कुशल व उपयुक्त व्यवस्था आवश्यक होती है। यही नहीं, योजना में पूर्व निर्धारित लक्ष्यों व वास्तविक प्राप्तियों के मूल्यांकन की भी आवश्यकता पड़ती है ताकि आवश्यक संशोधन व सुधार किया जा सके। भारत में योजना निर्माण का कार्य केंद्रीय स्तर पर योजना आयोग तथा राज्य स्तर पर राज्य योजना बोर्डों को सौंपा गया है। योजना आयोग देश की सर्वोच्च नियोजन सत्ता था, अब उसके स्थान पर नीति आयोग बनाया गया है। मूल्यांकन का कार्य करने के विशिष्ट विभाग हैं। क्रियान्वयन का कार्य कुशल सरकारी विभागों, पंचायतों आदि में विकेंद्रित है।
कुछ अगला बिंदु है, कुशल योग्य और ईमानदार प्रशासन। आर्थिक नियोजन का सफल क्रियान्वयन कुशल योग्य एवं ईमानदार प्रशासन से ही संभव है। योजना निर्माण पक्ष प्रबल होने पर भी अगर क्रियान्वयन पक्ष दुर्बल, अकुशल, अयोग्य और भ्रष्ट हुआ तो योजना की सफलता संदिग्ध है। आज अर्धविकसित व विकासशील राष्ट्रों के कुशल, योग्य और ईमानदार प्रशासन के अभाव में अच्छी योजनाएँ भी सफल नहीं हो पा रही हैं। भारत इसका प्रत्यक्ष उदाहरण है। तथा प्रोफेसर लुइस के शब्दों में नियोजन में सर्वप्रथम सुदृढ़, योग्य, ईमानदार प्रशासन की आवश्यकता होती है। अगला बिंदु है विपक्षी राजनीतिक दलों में नियोजन के प्रति सामान्य सहमति। नियोजन की सफलता के लिए विभिन्न राजनीतिक दलों में आर्थिक नियोजन की आधारभूत नीतियों, उद्देश्यों व लक्ष्यों की के प्रति सहमति एवं सामान्य स्वीकृति आवश्यक है। अन्यथा विपक्षी राजनीतिक दलों द्वारा सत्ताधारी दल को नियोजन नीति की कटु आलोचना, जनता में भ्रम फैलाकर जनसहयोग की भावना को ठेस पहुंचाकर नियोजन को विफल बनाने में योग देती देगी। जैसे भारत में विभिन्न दलों में नियोजन की आधारभूत नीतियाँ, उद्देश्य, लक्ष्यों व प्राथमिकताओं के बारे में काफ़ी मतभेद नियोजन की सफलता में बाधक बनता है। उच्च राष्ट्रीय चरित्र व जनता में त्याग की तत्परता। जनता में त्याग की तत्परता व उच्च राष्ट्रीय चरित्र सभी असंभावनाओं को संभव बना देता है। अगर देश के लोग परिश्रमी, कर्तव्यनिष्ठ, ईमानदार, सहयोगी और राष्ट्रभक्त होंगे तो नियोजन की सफलता निश्चित है। यदि आलसी, भ्रष्ट, देशद्रोही व कामचोर हुए तो अच्छे से अच्छी योजना भी विफल हो जाएगी। आज जापान के लोगों में उच्च राष्ट्रीय चरित्र उनकी आर्थिक समृद्धि का राज है। हमारी योजनाओं में विफलता का एक प्रमुख कारण हमारे में उच्च राष्ट्रीय चरित्र त्याग की तत्परता की भावना का अभाव है। हम निजी लाभों व हितों के लिए राष्ट्रीय लाभ के हितों की बलि दे देते हैं। बिना आँसू नियोजन की असफलता। अतः त्याग की तत्परता भी आवश्यक होती है। नियोजन में व्यापक, लोचपूर्ण एवं दीर्घकालीन दृष्टिकोण। आर्थिक नियोजन एक अल्पकालिक प्रयास न होकर निरंतर चलने वाली दीर्घकालीन प्रक्रिया है और नियोजन की सफलता के लिए नियोजन आंशिक न होकर व्यापक तथा कठोर न होकर लोचपूर्ण तथा अल्पकालीन न होकर दीर्घकालीन दृष्टिकोण से प्रेरित होना चाहिए। अल्पकालीन योजना में दीर्घकालीन दृष्टिकोण भी समायोजित की, किया जाता है। परिस्थितियों में परिवर्तन के साथ साथ उनमें बदलने की लोचता होनी चाहिए। रूस में 20 वर्षीय योजना उन्नीस सौ साठ से अस्सी ने पंचवर्षीय योजनाओं के लिए दीर्घकालीन दृष्टिकोण प्रस्तुत किया। भारत में भी योजना आयोग के अंतर्गत एक दीर्घकालीन आयोजन विभाग खोला गया। यह सही दिशा में एक कदम था।
जन सहयोग, अगला बिंदु है जन सहयोग। आर्थिक नियोजन एक ऐसी प्रक्रिया है जिससे दूसरों पर थोपा नहीं जा सकता। उसकी सफलता जनता की इच्छा, उत्साह व उसके सहयोग पर निर्भर करती है। प्रजातांत्रिक मिश्रित अर्थव्यवस्था में इसका भी महत्व और भी बढ़ जाता है। प्रोफेसर लुइस के शब्दों में जन उत्साह नियोजन के लिए जन उत्साह नियोजन के लिए चिकना तेल, लुब्रिकेटिंग ऑयल तथा आर्थिक विकास का पेट्रोल दोनों है। यह एक ऐसी प्रायोगिक शक्ति है जो प्राय सब चीज़ों को संभव बना देती है। प्रोफेसर लुइस की परिभाषा को दोबारा देखिए। जन उत्साह नियोजन के लिए चिकना तेल यानी कि लुब्रिकेंट ऑयल तथा आर्थिक विकास का पेट्रोल दोनों है। यह एक ऐसी प्रायोगिक शक्ति है जो प्राय सब चीज़ों को संभव बनाती है। भारत में जन सहयोग के लिए प्रजातांत्रिक विकेंद्रीकरण की व्यवस्था लागू की गई है ताकि योजना का निर्माण व कार्यान्वयन ऊपर व नीचे दोनों स्तर पर संभव हो सके। योजना का व्यापक प्रचार जनता में नियोजन के प्रति रुचि, जागृति एवं उत्साह बढ़ाकर नियोजन के सफल बनाने का प्रयास किया जाता है, प्रयास किया जा रहा है। अगले हैं विविध शर्तें। आर्थिक नियोजन की सफलता के उपयुक्त तत्वों के अतिरिक्त कुछ अन्य तत्वों पर भी निर्भर करती है जो निम्नलिखित जिन्हें हम कह सकते हैं। पहला, इसमें विविध शर्तों में अनुकूल प्राकृतिक दशाएं, लक्ष्यों की पूर्ति संभव हो सके पर अगर बाढ़, अकाल, आंधी, तूफान, शीतलहर आदि का प्रकोप हो तो नियोजन असफल हो जाता है। जैसे भारत में कृषि क्षेत्र की सफलता बहुत कुछ अनुकूल प्राकृतिक दशाओं पर निर्भर करती है। भारत में कृषि के लिए कहा जाता है कि भारत में कृषि मानसून का जुआ है। दूसरा बिंदु है आंतरिक शांति एवं सुरक्षा। अगर देश में दंगे, लूटपाट, हड़तालों, तालाबंदी, आगजनी, हत्याओं आदि का वातावरण हो तो योजना की सफलता संदिग्ध है, परंतु देश में शांति व्यवस्था बनी रहे तो देश में नियोजन की सफलता और सफलता की ओर अग्रसर होता है। बाह्य आक्रमण से सुरक्षा। अगर देश को बाह्य आक्रमणों का भय रहता है तो सीमित साधनों का प्रयोग युद्ध की तैयारी के लिए वह युद्ध पर भारी व्यय में लगाना पड़ता है। विकास कार्यों की उपेक्षा भी करनी पड़ती है, जबकि सुरक्षा होने पर देश अविरल गति से प्रगति के मार्ग पर अग्रसर होता है। भारत को चीनी आक्रमण, पाकिस्तानी आक्रमण व बांग्लादेश की रक्षा काफ़ी क्षति उठानी पड़ी और योजना के लक्ष्य पूरे नहीं हो सके। अगला बिंदु है अंतर्राष्ट्रीय सहयोग। देश में औद्योगिक व अन्य विकास के कार्यों के लिए विदेशी सहायता व सहयोग की भी आवश्यकता होती है। यदि विकासशील राष्ट्रों को विदेशी साधनों की पर्याप्त पूर्ति होती रहे तो नियोजन की सफलता भी सुगम हो जाती है। अगला बिंदु है उपयुक्त समन्वय संतुलन। अर्थव्यवस्था के विभिन्न क्षेत्रों में परस्पर समन्वय व उपयुक्त संतुलन बैठाना भी नियोजन की सफलता का आवश्यक तत्व है। इस प्रकार इन सब तत्वों के सामूहिक प्रभाव पर ही नियोजन की सफलता निर्भर करती है। धन्यवाद।